दोस्तों, अगर आप gardening में बिगिनर हैं और आपको प्लांट्स की केयर और रिक्वायरमेंट के बारे में अधिक जानकारी नहीं है तो Salvia आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस है, क्योंकि इसकी ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती। सिर्फ इसकी बेसिक रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखा जाए तो ये प्लांट आपके गार्डन को रंगों से भर देगा। दोस्तों, यह है सर्दियों का बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट Salvia Splendens. इसे ट्रॉपिकल सेज, scarlet sage के नाम से भी जाना जाता है। वैसे यह कहने के लिए तो विंटर फ्लावर है, बट यह स्प्रिंग सीजन में बहुत ही अच्छी तरह फ्लावरिंग करता है। करीब मार्च अप्रैल तक बहुत ही बेहतरीन फ्लावरिंग करता है। Salvia की बहुत सारी वैरायटी हैं, इसमें आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन भी मिल जाते हैं। इसके flowers pink, yellow, white, purple, blue और रेड आदि कलर्स में खिलते हैं। और Salvia की कुछ वैरायटी ऐसी भी हैं जिनकी हाइट दो से तीन फीट तक भी होती है, पर उनमें इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं होती है। इसलिए पॉट में ग्रो करने के लिए हमेशा आप ये Salvia की जो डॉर्फ वैरायटी है उसको ही लीजिए तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि इसमें फ्लावर्स गुच्छों में आते हैं और बहुत ही प्यारे लगते हैं। इस प्लांट में जब फ्लावरिंग नहीं भी हो रही होती है तो इसके जो डार्क ग्रीन कलर के लीफ हैं वो काफ़ी अच्छे लगते हैं और इसके स्कारलेट रेड कलर के फ्लावर्स इतने ज़्यादा अट्रैक्टिव और ब्राइट लगते हैं कि क्या कहूँ। इसीलिए इसे साल्विया स्कारलेट और सेंट जॉन फायर आदि नाम से भी जाना जाता है। और हमारे यहाँ तो यह सीजनल प्लांट की तरह ग्रो किया जाता है, बट जहाँ पर गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती है वहाँ पे पेरेनियल प्लांट की तरह ग्रो किए जाते हैं। और दोस्तों, इसे ग्रो करने की बात कहें तो इसे सीड और कटिंग दोनों से बड़े ही आसानी से ग्रो किया जा सकता है। और सीड से इसे सितंबर से नवंबर तक चाहे जब ग्रो किया जा सकता है, जब आपके यहाँ टेम्परेचर बीस डिग्री सेल्सियस के आसपास हो तो इसे आप ग्रो कर सकते हैं सीड से। अगर कुछ खास बातों को ध्यान में रखा जाए तो इसे ग्रो करना या इसकी देखभाल करना बहुत ही आसान है। दोस्तों, विंटर सीजन में टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा गिरने लगता है तो ये प्लांट अक्सर ख़राब होने लगता है। इसलिए विंटर सीजन में जितना हो सके इसे उतना देर डायरेक्ट सनलाइट में रखें तो आपका जो प्लांट है वह ख़राब नहीं होगा। अगर धूप नहीं निकल रही है और ठंड बहुत अधिक है तो आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं और मल्चिंग करके इसे आप विंटर सीजन में विंटर फ्रोस्ट से सुरक्षित रख सकते हैं। वैसे अब गर्मियों का मौसम शुरू हो गया है और ऐसे में टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ने लगा है, तो इसलिए इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ इसे पूरे दिन सिर्फ ब्राइट लाइट मिलती रहे तो ये बहुत अच्छी तरह फ्लावरिंग करता है। या इसे ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहाँ इसे सिर्फ सुबह से सुबह की जो दो से तीन घंटे की धूप है वो मिल जाया करे और बाकी समय सिर्फ इसे इनडायरेक्ट सनलाइट मिलती रहे तो ये मार्च अप्रैल तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। दोपहर की जो तेज़ धूप होती है उससे इस प्लांट को बचाना चाहिए, नहीं तो जो आपको प्लांट है वह धीरे धीरे खराब होने लगता है। दोस्तों, Salvia वैसे तो हर तरह के पॉटिंग मिक्स में आसानी से ग्रो हो जाता है, बट इसमें ढेर सारी फ्लावरिंग के लिए और अच्छी ग्रोथ के लिए ज़रूरी है कि अगर आप इसे पॉट में लगा रहे हैं तो पॉटिंग मिक्स वेल ड्रेन हो। तो पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए आप फिफ्टी परसेंट अपने गार्डन की नॉर्मल सॉइल ले सकते हैं और उसमें आप थर्टी परसेंट कोई भी ऑर्गेनिक कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं और बीस परसेंट आप सैंड मिक्स कर सकते हैं जिससे ड्रेन सिस्टम मेंटेन रहे और आपका जो प्लांट है वह ओवर वाटरिंग की वजह से ख़राब ना हो। वैसे सॉइल के अकॉर्डिंग आप अपने सैंड की मात्रा को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपकी मिट्टी जो है बहुत ज़्यादा हार्ड है तो आप सैंड की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन अगर आपकी जो गार्डन सॉइल है वह थोड़ी सी सैंडी है तो आप सैंड की मात्रा को कम कर सकते हैं। और लास्ट में एक मुट्ठी आप इसमें नीम केक पाउडर जरूर मिक्स करें जिससे आपका जो प्लांट है वह किसी भी तरह के फंगल डिसीज से सुरक्षित रहे। दोस्तों, वाटरिंग की बात करें तो Salvia में वाटरिंग करने का सबसे आसान और बेस्ट तरीका है कि जब भी आपको पॉट की जो टॉप लेयर की मिट्टी है सूखी दिखे तब आप इसमें वाटरिंग कर सकते हैं। चाहे विंटर सीजन हो या समर सीजन, जब पॉटिंग मिक्स सूखी लगे तभी आप इसमें वाटरिंग करें और हर बार वाटरिंग से पहले अपने पॉट की मिट्टी को एक बार चेक जरूर कर लें।
और अगर आपको लगे कि पॉट की मिट्टी में अभी भी मॉइस्चर है तो आप बिल्कुल इसमें वाटरिंग ना करें। जब आपको लग जाए कि हाँ जो पॉट की मिट्टी है ऊपर की जो एक से दो इंच की मिट्टी है वह सूख चुकी है, तभी आप इसमें वाटरिंग करें तो आपका जो प्लांट है कभी ख़राब नहीं होगा। क्योंकि अगर आप इसमें ओवर वाटरिंग करते हैं और पॉट में लंबे समय तक पानी रुकता है तो आपके साल्विया प्लांट की जो रूट है वो गल सकती हैं और आपका प्लांट मर सकता है। इसके अलावा पॉट में लंबे समय तक मॉइस्चर बना रहने से प्लांट में फंगल डिसीज भी हो सकता है और आपका जो प्लांट वह ख़राब हो सकता है। इसलिए वाटरिंग करने का एक सिंपल सा नियम अपनाइए। आप जब भी इसमें वाटरिंग करिए तो अच्छे से डीप वाटरिंग करिए, जिससे जो पॉटिंग मिक्स है वो अच्छे से मॉइस्ट हो जाए। लेकिन दोबारा वाटरिंग करने से पहले पॉट की मिट्टी को हल्का सा सूख जाने दीजिए, उसके बाद ही इसमें वाटरिंग करिए तो आपका जो Salvia प्लांट है वह हेल्दी रहेगा और अच्छी तरह फ्लावरिंग करेगा और कभी भी ख़राब नहीं होगा। फर्टिलाइज़र की बात करें तो हर पंद्रह से बीस दिन में एक मुट्ठी के करीब कोई भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जैसे काउ डंक, लीफ कंपोस्ट या बर्मी कंपोस्ट लेकर उसमें एक टीस्पून बोन मिल और एक टीस्पून नीम केक मिक्स करके आप अपने Salvia प्लांट को दे सकते हैं। और हमेशा जो फर्टिलाइज़र है आप उसे शाम को ही इस प्लांट में डालें और फर्टिलाइज़र डालने से पहले आप पॉट की मिट्टी में अच्छी तरह से गुड़ाई करके पॉट मिक्स को अच्छी तरह से लूज कर लें। उसके बाद फर्टिलाइज़र डालकर तुरंत इसमें वाटरिंग कर दें। तो ये बेस्ट तरीका है अपने प्लांट में फर्टिलाइज़र देने का। आप चाहें तो इसे लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र कैसे बनाते हैं और कैसे यूज करते हैं उस पर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, तो आपको वीडियो देखना चाहिए, आप वीडियो देख सकते हैं, आपको उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पेस्ट और डिसीजेज की बात करें तो इस प्लांट पर व्हाइट फ्लाइज, एफिड और स्पाइडर माइट्स जैसे इंसेक्ट अटैक देखने को मिल सकता है। ऐसे में आप अपने प्लांट को समय समय पर चेक करते रहें और जैसे ही किसी प्रकार के इंसेक्ट का अटैक देखने को मिले तो आप नीम ऑयल स्प्रे या टोबैको लीफ स्प्रे का इस्तेमाल करके अपने प्लांट को इन इंसेक्ट से बचा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, कुछ समय पहले मेरे इस प्लांट पर वाइट फ्लाइज का अटैक बहुत अधिक हो गया था और मेरा जो प्लांट था वह काफ़ी ख़राब होने लगा था। बट इस पर मैंने टोबैको लीफ वाटर का यूज़ किया और इसका रिजल्ट बहुत ही ज़बरदस्त है। तो टोबैको लीफ से पेस्टिसाइड बनाने की विधि और इस्तेमाल करने का तरीका आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, तो आप वो वीडियो ज़रूर चेक कर सकते हैं। तो बस इन्हीं कुछ बातों को ध्यान में रखकर आप अपने Salvia प्लांट पर ढेर सारे फ्लावर्स लंबे समय तक ले सकते हैं। बाकी कुछ अलग रिक्वायरमेंट नहीं होती इस प्लांट की। और जो फ्लावर खिलकर सूखने लगे हैं उसे डंडी सहित कट करके प्लांट से हटा दें, जिससे और भी नई ब्रांचेज आएँ और उस पर और भी फ्लावर्स खिलें। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस प्लांट से रिलेटेड पूरी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके Gardening Point परिवार का हिस्सा बने। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।